नमस्कार मैं पूजा वशिष्ट आप सभी का बोल्ट स्काई में स्वागत करते हूँ ऐसा कई बार होता है जब आपको शायद नीद खुलते ही पेट में दर्द होना शुरू हो जाए ये किसी को भी अच्छा नहीं लगता और इसके वजह से दिन की शुरुवात भी एक खराफ फीलिंग से हो जाती है पेट दर्द के लक्षडों में शायद आपको सीने के निचले हिस्से में या पेट के उपरी भाग में जलन जैसा ऐसास होना पेट फूलना या ब्लोटिंग डकार आना पेट भरा भरा लगना और मितली भी शामिल है अगर आप सुभा पेट में दर्द के साथ उपते हैं तो हम आपको कुछ इसके कारण बताने जा रहे हैं कि आपको किन वजहों से पेट में दर्द हो सकता है अगर आपको पेट में बाएं और दर्द महसूस हो रहा हो तो ये कभी कबार नहीं बलकि अकसर होता हो तो सतर हो जाईए ये किड्नी संबंदी समझस्या हो सकती है किड्नी में पत्री बनने के कारण भी हो सकते हैं इस इस्तिती में पानी ज्यादा से ज्यादा पियां और ड इसके अलावा महिलाओं में नीचे की और ये दर्द घरभाशे की समस्या के कारण भी हो सकता है। पेट के बीचों बीच होने वाले दर्द में अलसर होने की तरफ इशारा करता है। इसके अलावा गैस और अमलियता के कारण भी इस तरह का दर्द पैदा होता है। ऐसा होने पर तुरंट अपने डॉक्टर को दिखाएं और सलहा लें। पेट में उपर की ओर और चाती से ठीक नीचे की ओर होने वाला दर्द विशेश रूप से एसिडिटी के कारण हो सकता है। इस इस्तिती में तुरंट दवा लेने के बजाए एक लास ठंडा दूद भी हैं या फिर एक छोटा टुकडा अद्रक का मुँ में डाल कर चूस लें। इसके बाद भी यदि दर्द कम ना हो तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। पेट में नीचे की तरफ उठने वाला दर्द मूतराशे से जुड़ी समस्याओं की ओर इशारा करता है। इसके अलावा ये मूतरनली में इंफेक्शन या सिस्त के कारण भी हो सकता है। में इलाव में मासिक दर्द के दौरान भी पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है। फिलालस जानकारी में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर करें। साथ ही चानल के सब्सक्राइब जरूर करें।